नमस्कार में हुम हैक्षर मौड इस वक्त आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस भारतिय जनता पार्टी के हर्याना प्रभारी डॉक्टर अनील जैन के निर्टिताव में आज विधान सभावार कारे करताओं के बैठक कायोजन किया गया जिसमें प्रमुख पदादिकारियों के अलावा बूत पालग प्रमुख भी शामिल थे इस बैठक में हिसार से सांसर ब्रिजेंदर सिंग विध मंत्री कैप्टन अभी मन्यू संक्टन मंत्री सुरेश भट राजे सबा सांसर जनरल डीपी वत्स के अलावा जिलाध्यक्ष सुरेंदर पुनिया समेथ स्थानिय नेता और पदादिकारी मौजूद रहे भाजपा हर्याना प्रभारी डॉक्टर अनील जैन ने कहा कि पर्देश में दो तरीके से कारे चल रहा है एक तरफ तो हर्याना के ये शस्वी मुख्यमंत्री मनोहरलार परदेश भर में अपनी यात्रा कर रहे हैं तो दूसरी तरफ नब्बे हलकों के कारे करताओं की बैटा करुन से मुद्दी और संभावनाओं को टटोलने का कारे किया जा रहा है डॉक्टर अनील जैन ने कहा कि एक तरीके से अगोशित चुनाव की तयारिया चल रही है पूरा मुख्यमंत्री बुपेंदर सिंग हुड़ा द्वारा अलग पार्टी के गठन बारे पिछले दिनों रोध तक में किये गए परिवर्तन रैली पर पूछे गए सवाल को डॉक्टर अनील जैन ने कहा कि भाजपापने कामों को लेकर जनता के बीच में जाएगी और वह किसी भी तरीके से इन चीजों से प्रभावित नहीं होती हाला कि डॉक्टर दनील जैन ने कहा कि किसी भी स्तीदी में चुनोतियां हमेशा मिलती ही रहती हैं और वह है इस तरीके के चुनोती पुरन संकेतों के लिए भी हर समय तैयार हैं लोग प्रियता के बावजूद भीर जुटाने के लिए मुखे मंतरी के आगमन से पहले मंच पर अशलील डांसोर कल कैतल में दो कारे करताओं घुटों के बीच जड़प पर उचे गई सवालों को लेकर डॉक्टर ननील जैन ने कहा कि लोग प्रियता अधिक होती है तो कारे करताओं की महतव कांशा भी बढ़ जाती है तो हो सकता है कि छोटी मोटी घटनाएं हो जाएं साथ ही उन्होंने कहा कि दो अलग-अलग नेताओं के कारे करता हो सकता है कि अतियोच साहित होकर एक दूसरे से प्रतिस पर्दा करने लग जाए जिससे इस प्रकार की घटनाएं हो जाती है भारतिय जन्ता पार्टी ने प्रवक्ता द्वारा दिये गई बयान की कारे करताओं हो पहले अनुशासित रहने के अड्वाइजरी जारी की गई थी उसको लेकर पूछे गई सवाल को डालते हुए डॉक्टर रनील जैन ने कहा कहा है कि आंत्रेक मामला है उस पर वह कुछ नहीं करना चाहेंगे अब ऐसा है चुनाओ की गोशित रहने वेरी बजुठी है हमारे प्रदेश में मानिय मुख्यमंतरी जी के नेतरत में बहुत ही प्रभावशाली बहुत बियोन इमेजिनेशन रिस्पोंसिव यात्रा चल रही है एक तरफ दूसरी तरफ से हमने संग्टनात्मक बेठे के करने का तेय किया है कि 90 के 90 हलके में हम ऐसी संग्टनात्मक बेठे के हैं जैसे कारिकरताओं का मन जवस्था बातावरान और मुद्दे सब के बारे में क्लेरिटी रहे कारिकरताओं को इस तरह की बेठे के हम कर रहे देखे ये उनकी अपनी स्ट्रेटजी है भारती जनता पार्टी अपने नेत्रत नीती नियत और कारिकरताओं की मेहनत संगठन के आदार पर चुनाव लड़ती है और उसी से इतने बड़े बड़े रिजल्ट हम हसिल कर रहे हैं इस समय देश का बातारण और देश का जन्मानस मोदी जी के साथ है प्रदेश में मनौर जी ने अपनी साख बनाई है इसलिए बहुत बड़ा अच्छा रिजल्ट आने की हम लोग उम्मीद करते हैं लेकिन मेहनत में कोई कमी नहीं रखेंगे कंपलेसेंसी और ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आएंगे धन्यवाद कोई चुनोती देखी चुनोती तो ही हर चुनाव चुनोती होता है चुनाव को हम गंबीरता से लेते हैं पार्टी की आदत है और हम पूरी गंबीरता से चुनाव लड़ेंगे केंदर के नेताप राश्ट्री नेतरत्व मोदी जी अमिद भाई शाह सब लोग चुनाव में अपनी शिर्कत करेंगे, हम गंबीर सा से चुनाओ लड़ेंगे ज्यादा लोग परिया उता होने में और ज्यादा जीत की संभावने कई वार कारिकरताओं की महत्वा कांचा ज्यादा बढ़ जाती है तो ये तो सामाने बाते इसको इतना ओवर प्ले करने की ज़रूरत नहीं है ये काज़ जगे कोई होगी आपस में ये करकरता अपने नेता के लिए दूसरा करकरता अपने नेता के लिए ये तो ये लोग परियता की निशानी है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं झाल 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 झाल